ठीक है, तो शुरू करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आज हम लोग सम-, समझेंगे यहाँ पे HTML में तुम्हारा पेज कैसे क्रिएट करना है। HTML में how to create a web page using HTML language. Okay, तो एकदम बेसिक से शुरू कर रहा हूँ मैं। देखो कोडिंग कहाँ से शुरू करना पड़ेगा। सबसे पहले तुमको यहाँ पे जो, अच्छा यहाँ पे क्या होता है, कुछ बातें होगा, जैसे यहाँ पे होता है एलिमेंट्स। मैंने पहले तुम लोग को थोड़ा दिया था उसके ऊपर नोट्स कि H T M L page, H T M L language जो है उसमें सीरीज़ ऑफ एलिमेंट से एक पेज बनता है। जब हम लोग HTML लैंग्वेज में कोई पेज को बनाते हैं उसमें सीरीज़ ऑफ एलिमेंट्स यूज़ करना पड़ता है। एलिमेंट्स क्या है मैं बोल रहा हूँ। अच्छा, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे यहाँ पे डॉक टाइप। ठीक है, यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, डॉक टाइप। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे सबसे पहले डॉक टाइप, क्या लिखेंगे, HTML। Okay, doc type HTML। अच्छा, और एक काम करो, पहले ये जो पेज है यहाँ पे अभी मैं कोडिंग शुरू कर रहा हूँ HTML का, लेकिन उससे पहले इस फा-, इस पे, इस ये जो फाइल है इस फाइल को तुम लोग सेव कर लो। इस फाइल को क्या कर लो, सेव कर लो। सेव कैसे करना है, बस फाइल में जाओ और यहाँ पे सेव एज। और जब इसको हम लोग सेव करेंगे, देखो अभी तक मैंने यहाँ पे कुछ कोडिंग किया नहीं खास, बस पहले हम लोग सेव कर लेंगे इसको। सेव करने के लिए क्या करेंगे, कुछ भी इसका एक नेम असाइन कर दो। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ माई पेज, तुम कुछ भी इसका नेम दे सकते हो, ठीक है, you can assign any name. और इसका जो तुमको एक्सटेंशन देना है वो हमेशा क्या देना है, डॉट एच टी एम या तो H T M L, H T M दो या तो एच टी एम एल दो, एक ही बात है, ठीक है। तो इस एक्सटेंशन से इसने इस, इस फाइल को तुम लोग सेव कर लो। तो मैंने इसको डेस्कटॉप में सेव कर लिया, ठीक है। तो क्लियर हो गया बात। अच्छा, तो देखो my page dot H T M नाम से डेस्कटॉप में मेरा एक कहीं ना कहीं तुमको आइकन दिख जाएगा यहाँ पे माई, मैंने कहाँ पे सेव किया इसको, माई पेज, फिर से एक बार करता हूँ, मैंने शायद कहीं दूसरा जगह में सेव कर दिया इसको, सेव एस। ओ अच्छा, ये मेरा न्यू फोल्डर पे चला गया, ठीक है, कोई बात नहीं। न्यू फोल्डर के अंदर मतलब मैं इसको डेस्कटॉप में करता हूँ, फिर से एक बार डेस्कटॉप में जाके, ठीक है, माई पेज, ठीक है, डेस्कटॉप में जाके मैं इसका नाम दे दिया my page. H T M L इसका एक्सटेंशन होना चाहिए, यहाँ या तो तुम यहाँ पे डॉट एच टी एम एल लिख दो या तो सेव एज टाइप में जा करके इसको HTML सिलेक्ट कर लो। इसमें से क्या सिलेक्ट कर लो, HTML सिलेक्ट कर लो और इसको सेव कर दो। तो ये हो गया सेव, ठीक है, डेस्कटॉप पे मैंने इसको सेव कर दिया। चलो आ, ये फाइल है मेरा माई पेज, यहाँ पे डेस्कटॉप ये वाला, क्लियर ना। अच्छा, तो अभी कोडिंग शुरू कर, सबसे पहला कोड मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है, उसमें बाद में आएंगे। सबसे पहले ये, उसके बाद सबसे पहले हम लोग लिखेंगे यहाँ पे HTML। देखो मैं लिखते ही बाकी सब कुछ अपने आप से आ जा रहा है। यही फ़ायदा है इस टेक्स्ट एडिटर का। ये जो टेक्स्ट एडिटर है सबलाइम टेक्स्ट एडिटर, इसका फ़ायदा क्या है, तुम्हारा, तुमको कम कोडिंग करना पड़ता है, मतलब वो अपने आप से गेस करके जो मिनिमम होगा वो उसको फिलअप कर देगा, बाकी तुमको टाइप करना पड़ेगा यहाँ पे, ऐसा बात नहीं है। लेकिन जैसे यहाँ पे देखो मैंने एच टी एम लिखते ही पूरा आ गया है, ये पूरा का एकदम मिनिमम कोड है, तुमको लिखना ही पड़ेगा। इतना सारा लाइन तुमको, इतना सारा कोड तुमको लिखना ही पड़ेगा, ये एकदम मिनिमम, इसीलिए उसने ही खुद से खुद अपने आप से फिलअप कर दिया, तुमको लिखने की जरूरत नहीं है। बाकी जो तुमको लिखना है वो तुम बाद में मैनुअली लिख सकते हो, ठीक है। तो HTML पे पेज को क्रिएट करने के लिए ये सब तुमको मिनिमम लिखना ही पड़ेगा। पहले वाला जो है ये, ये एक्चुअली पहले वाला जो कोड है ये एक्चुअली डिफाइन करता है ये पेज क्या पेज है, ये पेज HTML page है। पहला वाला जो ये हो गया, ये क्या डिफाइन कर रहा है, ये ये डिफाइन कर रहा है कि ये पेज क्या पेज है, HTML। डॉक टाइप मतलब क्या डॉक्यूमेंट है ये, HTML document, doc type HTML। उसके बाद अच्छा यहाँ पे देखो हर वर्ड के आगे और पीछे तुमको एक ब्रैकेट, ब्रैकेट दिख रहा है, एंगल ब्रैकेट, तो इसको हम लोग बोलते हैं टैग। ये एक एलिमेंट हो गया, HTML element, head element, body एक एलिमेंट हो गया, टाइटल एक एलिमेंट। तो हर एलिमेंट को लिखते कैसे हम लोग, टैग की मदद से, मतलब इस तरह से, जैसे ये ब्रैकेट, उसके बाद वो एलिमेंट का नेम और उसके बाद क्लोजिंग ब्रैकेट। तो ये एक पूरा का पूरा क्या हो गया, टैग हो गया, ठीक है। तो लिखने का तरीका ये, मैं इससे पहले यहाँ से इसका बीच का जो भी हो मैं इसको यहाँ पे पहले कट कर लेता हूँ। तो सबसे पहले, पहले तो डॉक टाइप लिख लो, किस तरह का डॉक्यूमेंट है, HTML document. उसके बाद मुझे पहला टैग लिखना है क्या, HTML। याद रखना यहाँ पे जब हम लोग कोई भी टैग लिखते हैं, ये स्टार्ट टैग हो या ये इसका क्लोजिंग टैग है। कैसे पता चला क्लोजिंग टैग है, ये तुमको स्लैश दिख रहा है फ्रंट में। कोई भी टैग शुरू करने से उसको हम लोग ख़त्म भी करते हैं। हर केस में ये लागू नहीं होता है, किसी मोस्ट ऑफ द केस में हर tag, most of the case tags को हम लोग जब उसको स्टार्ट करते हैं उसको क्लोज भी करते हैं, लेकिन कुछ कुछ टैग ऐसा भी है जो उसको क्लोज करना जरूरी नहीं है। तो हो गया। तो मैंने क्या किया यहाँ पे पहले लिखा HTML, एकदम बेसिक स्ट्रक्चर है, तुमको लिखना ही पड़ेगा ये सब चीज़ें, ठीक है, ये सब कमांड्स, ए, सॉरी कोड।
तो HTML start tag और उसका क्लोज टैग, जितना भी बाकी सब कोड होगा इसके अंदर होगा, ये दोनों HTML tag के अंदर होगा, इसके बाहर तुमको नहीं लिखना है, जितना भी टैग होगा, ठीक है। तो HTML के अंदर, HTML के ठीक बाद कौन सा टैग आएगा, जैसे यहाँ पे मैंने इसको फिर से एक बार पेस्ट कर लेता हूँ और इसके बाद मैं इतना सारा पार्ट को यहाँ से मैं कट करता हूँ, ठीक है। तो HTML के बाद ठीक बाद कौन सा टैग आता है, हेड टैग। एलिमेंट कौन सा आएगा, हेड। याद रखना ये एकदम सीक्वेंस में तुमको जाना पड़ेगा। HTML के ठीक बाद तुमको क्या लिखना है, हेड, और जो भी लिखना है सब HTML के अंदर आएगा, बाहर नहीं। तो मतलब ये HTML का स्टार्ट एंड क्लोजिंग के अंदर आना पड़ेगा। तो उसका ठीक बाद क्या आ रहा है, हेड। और हेड को भी जैसे मैंने स्टार्ट किया था उसके बाद उसको क्लोज करना पड़ेगा। उसी तरह आफ्टर हेड, हेड के बाद कौन सा टैग आएगा, यहां पे आएगा बॉडी टैग। हेड के बाद कौन सा टैग आएगा, बॉडी। याद रखना सीक्वेंस है ये, पहले HTML, HTML के अंदर बाकी सब आएगा। HTML के अंदर पहले आएगा हेड, हेड का स्टार्ट एंड क्लोज, उसके बाद बॉडी, बॉडी का स्टार्ट एंड क्लोज, ठीक है। तो ये सबका समझाऊंगा मैं इसमें मतलब फर्क। अभी देखो ये एकदम बेसिक स्ट्रक्चर हो रहा है, और, और एक, और एक टैग तुम यहाँ पे लिखना है तुमको, जो कि हो गया टाइटल टैग। और एक टैग क्या लिखना है यहाँ पे, और टाइटल टैग कहाँ पे आएगा ध्यान रखो, हेड टैग के अंदर। अंदर आ रहा कि नहीं, टाइटल जो टैग है वो हेड टैग के अंदर। और ये जरूरी नहीं है कि इस टाइटल कोई भी टैग को स्टार्ट करने से उसी लाइन में क्लोज करना है या तो सेकेंड लाइन में क्लोज करना है या थर्ड लाइन में, ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, तुम्हारा मर्जी है, तुम कहीं भी उसको क्लोज कर सकते हो, ठीक है। तो HTML के अंदर हेड, हेड के अंदर टाइटल, हेड के बाद बॉडी, और बाकी जितना भी तुमको टैग यूज करना है वो सब आएगा बॉडी टैग के अंदर। पहले इसको समझ लेते हैं हम लोग। अच्छा, इस पेज को मैंने तो ऑलरेडी सेव करके रखा है, फिर से एक बार मैं इसको क्या कर लेता हूँ, एक बार इसको मैं सेव कर लेता हूँ, ठीक है। ये जो मैंने पेज बनाया इसको मैंने फिर से एक बार सेव कर लिया। ये मेरा एक पेज बन चुका है, क्योंकि एक HTML में पेज को बनाने के लिए जो बेसिक जो मुझे कोड लिखना है मैंने यहाँ पे लिख लिया है। उसके बाद ये जो पेज है मैं इसको एक बार ओपन करता हूँ, ये जो माई पेज है इसको ओपन करता हूँ यहाँ से डबल क्लिक करते हुए। तुमको कुछ यहाँ पे दिख रहा है क्या, इसमें कुछ तुम लोगों को दिख रहा है क्या, इस पेज में मतलब कुछ कंटेंट दिख रहा है क्या? पेज तो मैंने ओपन कर दिया, देखो पेज मैंने वही है मेरा, लेकिन यहाँ पे खाली है, ब्लैंक, नथिंग।
अच्छा, तो ये, ये, ये वाला हो गया एक्चुअली बॉडी। ये क्या हो गया? ये हो गया पेज का, इसको बॉडी से इंडिकेट मतलब डिफाइन किया जा रहा है, क्योंकि बॉडी यहाँ पे जो टैग हम लोग लिख रहे हैं, यहाँ पे जो हम लोग टैग टाइप कर रहे हैं, टैग ब्राउज़र पे शो नहीं होने वाला है। टैग तो एक तरह से एलिमेंट है जो कि कंटेंट को, उसके अंदर का कंटेंट को पेज में डिस्प्ले करवाएगा। टैग एक तरह से कोड हो गया, कोड अपने आप से डिस्प्ले नहीं होता है ब्राउज़र में, ठीक है। कोड के उस कोड का काम होता है कि ब्राउज़र में कंटेंट्स को डिस्प्ले करवाना। तो यहाँ पे टैग तो शो नहीं होगा, लेकिन टैग के मदद से कंटेंट डिस्प्ले करवाया जाएगा पेज में। तो ये हो गया पेज का बॉडी। ये क्या है? बॉडी। तो मैं बॉडी टैग के अंदर जो भी लिखूंगा, तो अभी मेरा बॉडी खाली है पेज में, तो यहाँ पे मैंने कुछ लिखा ही नहीं। तो तुम बॉडी टैग के अंदर जो भी लिखोगे वो कहाँ पे शो होगा? बॉडी पे। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया कि वेलकम टू Datacom, ठीक है, हो गया। और इसको मैं सेव कर लेता हूँ। अभी जाके इस पेज को तुम रीलोड करो, ये जो पेज है इसको मैं रीलोड करता हूँ और देखो जो भी मैंने बॉडी टैग के अंदर लिखा तो ये हो गया कंटेंट, वो यहाँ पे शो हो रहा है, बॉडी में शो हो रहा है। ध्यान में रखना कहाँ पे शो हो रहा है, ये पूरा का पूरा जो व्हाइट पार्ट एरिया है ये हो गया बॉडी। क्लियर? तो ये बॉडी में शो हो रहा है। तो इसका मतलब क्या है, बॉडी टैग के अंदर जो भी लिखोगे वो बॉडी में शो होगा, बॉडी एरिया में शो होगा पेज का। जो भी लिखो तुम, anything you write here here, तुमको कुछ इमेज देना है, कुछ वीडियो डालना है, कुछ कंटेंट डालना है, कुछ भी डालना है, कुछ टेक्स्ट डालना है, कुछ एनी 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 कंटेंट, वो कहाँ पे शो होगा? बॉडी में। इसका क्या रोल है टाइटल टैग का? देखो पेज का जो ये वाला पार्ट है इसको बोला गया है पेज का title. This is what page title. यहाँ पे जो भी शो होता है वो क्या होता है? पेज का टाइटल। अभी पेज का टाइटल क्या आ रहा है? पेज का टाइटल में वो जो मैंने जिस नाम से उस फाइल को सेव किया था वही शो हो रहा है, लेकिन मुझे ये शो यहाँ पे नहीं करवाना है, मुझे पेज को अलग से एक टाइटल देना है। समझ में आ रहा है? पेज को मुझे क्या करना है? अलग से एक टाइटल देना है। तो टाइटल कैसे दूंगा मैं? यहाँ पे जो भी लिखूंगा टाइटल टैग के अंदर जो भी लिखूंगा वो वहाँ पे एज ए टाइटल शो होगा। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया Datacom IT Institute. तुम जो भी लिखो तुम्हारा मर्जी है, लेकिन एक मीनिंगफुल तुमको यहाँ पे टाइटल देना है, ठीक है। तो मैंने लिख दिया Datacom IT Institute, उसको मैंने सेव कर दिया। तो ये हो गया पेज का टाइटल। पेज को मैं रीलोड करूं तो देखो ये टाइटल यहाँ पे शो हो रहा है। तो इट्स अप टू यू तुमको क्या टाइटल शो करवाना है यहाँ पे।
तो टाइटल एंड बॉडी, तो यहाँ पे जो भी लिखोगे टाइटल में शो होगा और बॉडी में जो लिखोगे बॉडी में शो होगा। और ये एकदम बेसिक स्ट्रक्चर है, इतना सारा कोड तो तुमको लिखना ही है, इतना सारा कोड तो तुमको एक HTML पेज बनाने के लिए इतना सारा कोड, बाकी जो जरूरत पड़ेगा वो जरूरत के हिसाब से हम लोग उसको कोड को यूज़, एलिमेंट्स को यूज़ करते जाएंगे हम लोग यहाँ पे। तो समझ में आ रहा है बात? अभी आ, <clears throat> देखो यहाँ पे बॉडी जो हो गया, अच्छा बॉडी, और एक चीज़ जैसे समझ लो कि मैंने किसी एक टैग को क्लोज नहीं किया, जैसे मैंने बॉडी टैग को स्टार्ट किया था और यहाँ से मैं इसको कट कर दे रहा हूँ, इसको मैं सेव करता हूँ फिर से। मैंने क्या किया, बॉडी टैग को तो स्टार्ट किया लेकिन क्या किया मैंने उसको क्लोज नहीं किया। देखो कुछ इफेक्ट हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है, एज इट इज शो हो रहा है, मतलब कुछ एरर तो नहीं आ रहा है ना। तो मतलब क्या है, किसी टैग को क्लोज करना कंपलसरी नहीं है, लेकिन कि करना ही पड़ेगा, लेकिन रिकमेंडेड है, करना है तुमको। इसका फर्क मैं बाद में समझाऊंगा। एक तो बात क्लियर हो रहा है ना, इसको कंपलसरी नहीं है लेकिन सिचुएशन के हिसाब से, ऐसा बात नहीं है सिचुएशन के हिसाब से, लेकिन तुम वो मत करना, तुमको जो प्रॉपर रूल है वो फॉलो करना है। किसी भी टैग को स्टार्ट करने से उसको क्लोज करना ही है, ये रूल तुमको फॉलो करना है, ये रिकमेंडेड है। अगर ये रूल फॉलो नहीं करोगे तो कहीं ना कहीं तुमको जाके ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। ठीक है, मैं एक एग्जाम्पल समझा रहा हूँ, एग्जाम्पल देखिए, समझ लो मैं और एक टैग यूज़ कर रहा हूँ, और कौन सा टैग, वो होगा बॉडी में ही कुछ मुझे समझ लो कुछ ए, मुझे कुछ कंटेंट शो करवाना है, तो उसके लिए मैं एक टैग यूज़ कर रहा हूँ। टैग का नाम हो गया क्या, मैं, मैं टैग का नाम यूज़ कर रहा हूँ H one tag. H one मतलब हेडिंग टैग है ये, एच वन क्या टैग है ये, हेडिंग टैग है। तो टैग तो बहुत सारा होता है, उसमें से एक हो गया हेडिंग टैग एच वन। ये टैग क्या करता है, इसका काम वही है, किसी कंटेंट को शो करवाना है पेज में, लेकिन कंटेंट जो शो होगा वो अभी देखो यहाँ पे welcome to Datacom IT institute, ये वाला इसको मैं फिर से कॉपी करके यहाँ पे प्लेस करता हूँ, इस हेडिंग टैग के अंदर प्लेस करता हूँ। तो फ़र्क देखना क्या होगा, मैं इसको सेव कर लेता हूँ और यहाँ पे आके इसको रिलोड करता हूँ। समझ में आ रहा है कुछ फ़र्क? मतलब हेडिंग के हिसाब से शो हो रहा है ये, मतलब इसका फॉन्ट साइज बड़ा हो जा रहा है। तो ध्यान में रखो यहाँ पे एक बात है, यहाँ पे अगर मैंने इसका साइज बड़ा कर दिया, इसको मैं फिर से एक बार यहाँ से डिलीट करता हूँ, बाद में इसमें फिर से आऊँगा मैं। यहाँ पे इसका साइज बड़ा करने का मतलब ये नहीं कि ब्राउज़र में वो बड़ा दिखेगा, क्लियर। इसका मैं अगर यहाँ से जाके इसका फॉन्ट साइज अभी मैं नहीं कर रहा हूँ, समझ लो मैं यहाँ पे कुछ इसमें स्पेस डाल दिया, समझ लो यहाँ पे इसके बीच में मैंने क्या कर दिया, स्पेस दे दिया, फिर इसको मैंने सेव किया और यहाँ पे आके देखो वही रिजल्ट है। कुछ चेंज हो रहा है क्या? तो देखो कंटेंट को ब्राउज़र में शो करवाने के लिए, डिस्प्ले करवाने के लिए तुमको टैग का मदद लेना ही पड़ेगा। किस तरह से प्रेजेंट करवाना है कंटेंट को, डाटा को, वो टैग की मदद से होगा। कंटेंट का साइज यहाँ पे देखो, इसका साइज तुम नोटिस करो, इसका साइज और इसका जो साइज है, सॉरी, इसका साइज, इस ये जो वेलकम जो लिखा हुआ है इसका साइज और यहाँ पे साइज सेम है क्या? बहुत छोटा है ना ये, तो ये साइज भी उसके साथ तुम मैच नहीं करवा सकते हो। तुमको इसका साइज भी अगर कंटेंट का जो फॉन्ट है, फॉन्ट का अगर साइज तुमको बड़ा दिखाना है, छोटा दिखाना है, उसके लिए भी तुमको टैग का मदद लेना पड़ेगा। ठीक है, सब कुछ टैग की मदद से होगा। तो चलो समझ में आ गया। थोड़ा देर पहले मैंने क्या यूज़ किया था, हेड टैग। यहाँ पे कौन सा टैग यूज़ किया था मैंने, हेड टैग। तो समझ में आ रहा, सॉरी हेडिंग टैग है। तो हेडिंग टैग से क्या होता था कि जो भी मेरा कंटेंट है वो कंटेंट बड़ा दिखता है, बड़ा फॉन्ट में दिखता है, है कि नहीं, उसका फॉन्ट साइज बड़ा हो जाता है। तो इसको मैं सेव कर रहा हूँ, इसको मैं यहाँ पे सेव करता हूँ और फिर से आके डिस्प्ले करवाता हूँ, तो ये बड़ा दिखता है। तो कंटेंट का जो फॉन्ट है उसको छोटा बड़ा करना बहुत सारा और भी टैग है, लेकिन हेडिंग उसमें से एक टैग है। अभी देखो मैं हेडिंग टैग को यहाँ पे क्लोज, जैसे मैंने यहाँ पे हेडिंग टैग को स्टार्ट किया था, यहाँ पे क्लोज किया था, मैंने पहले बोला था कि ये रूल तुमको फॉलो करना है, अगर नहीं करोगे तो दिक्कत क्या हो सकता है। देखो कुछ एरर तो नहीं होगा, नहीं। देखो मैं यहाँ पे ये क्लोजिंग टैग को मैं यहाँ से काट कर दे रहा हूँ, इसको मैं फिर से सेव करता हूँ और यहाँ पे आके पेज को रिलोड कर रहा हूँ। कुछ इशू हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है। अच्छा, मैं चाहता हूँ कि सिर्फ ये वाला, ये वाला सेंटेंस ही हेडिंग में आए, इसके बाद में जो भी सेंटेंस लिखूं, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया Guwahati Assam, इसके बाद जो मैंने लिखा ये वाला लेकिन हेडिंग में आना नहीं है, ये वाला टेक्स्ट ओनली ये वाला लाइन ही हेडिंग में आना है। तो होगा क्या, देखो मैं इसको सेव करता हूं एक बार, होगा क्या, दिख रहा है? मतलब जब तक हेडिंग टैग को क्लोज नहीं करेंगे, इसके बाद इस टैग के बाद जो भी कंटेंट लिखो सब हेडिंग फॉर्मेट में आ जाएगा। क्लियर हो रहा है बात? तो मुझे तो सिर्फ इसको ही करवाना है, तो मैं यहाँ पे जहाँ पे उसको क्लोज कर दोगे वहीं पे हेडिंग का फंक्शन खत्म हो जाएगा, हेडिंग टैग का। तो मैं यहाँ पे अगर इसको क्लोज कर दिया तो बस यहाँ तक ही वो, इसको सेव करता हूँ और यहाँ तक ही वो हेडिंग में आएगा, लाइक दिस।
अगर मैं हेडिंग टैग को यहाँ पे क्लोज ना करके यहाँ पे करूँ तो बात क्या है, समझ में आ रहा है ना, यहाँ तक आएगा हेडिंग, उसके बाद नॉर्मल हो जाएगा। इसको सेव करके एक बार रिलोड करके देखो, ये देखो, तो जहाँ पे क्लोज होगा वहीं पे हेडिंग का इफेक्ट चलता रहेगा वहीं तक। तो टैग को क्लोज करना एक तरह से रिकमेंडेड है, ठीक है। ये तो जस्ट मैं जस्ट समझ में आया इसीलिए हेड टैग में, हेडिंग टैग में लेकर समझा दिया, बाकी टैग में भी वही रूल फॉलो हो रहा है और कभी-कभी ये तुमको प्रॉब्लम भी क्रिएट करेगा। तो जो रूल है रिकमेंडेड वे है कि हमेशा उसको क्लोज करना है, ठीक है। लेकिन दो एक टैग होता है, कुछ कुछ टैग होता है जो कि बिना क्लोज करने चलता है, वो आने वाले क्लास में समझेंगे हम लोग जब जरूरत पड़ेगा। नॉर्मली तुम लोग जिसको भी स्टार्ट करोगे उसको क्लोज करना है। तो यहाँ पे बहुत बार हम लोग समझ में आ चुका है। तो एक तो है कि यहाँ पे जिस तरह से लिखेंगे एज इट इज़ यहाँ पे डिस्प्ले हो जाए, ऐसा नहीं होता है, समझ में आ रहा है। इसका प्रेजेंटेशन कैसे होगा, कैसे उसको दिखाना है मुझे पेज में, कैसे उसको आउटपुट में लाना है, वो डिपेंड करेगा तुम कैसे कौन सा टैग यूज़ कर रहे हो टैग के ऊपर। तो जैसे मुझे अगर किसी भी कंटेंट को बड़ा करके दिखाना है, मैं हेडिंग यूज़ कर रहा हूँ। किसी भी कंटेंट को अगर मुझे बड़ा करके दिखाना है तो मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ, हेडिंग। एच वन एक हेडिंग टैग हो गया। इस तरह से और भी H one, H two, H three, H five, इस तरह से भी है, ठीक है। जैसे मैं अगर एच टू करता हूँ थोड़ा और छोटा हो जाएगा, एच वन मतलब सबसे बड़ा, तो अगर मैं एच टू करता हूँ थोड़ा और छोटा हो जाएगा ये। उस तरह से तुम एच थ्री भी कर सकते हो, हेडिंग थ्री भी है, ठीक है। तो मतलब क्या है, ये और थोड़ा छोटा हो जाएगा। तो ये तुम्हारे अपने हिसाब से, रिक्वायरमेंट के हिसाब से होगा। अगर इसको मुझे थोड़ा बैंड करके दिखाना, मतलब इटैलिक, तो उसके लिए आई। तो अलग-अलग टैग का अलग-अलग काम। जैसे H one tag, H tag क्या कर, हेडिंग, हेडिंग अप्लाई कर रहा है। आई टैग मतलब इटैलिक, ये क्या कर रहा है, उसको इटैलिक में, इटैलिक फॉर्मेट में शो करवाएगा इसको, मतलब बैंड हो जाएगा ये थोड़ा सा हल्का सा, लाइक दिस। देखो ये नोटिस करो, ये बैंड हो रहा है कि नहीं, ठीक है। ये हो गया इटैलिक। उसके बाद B bold, B for bold, bold tag. Tag तो बहुत सारा है, मैं कुछ कॉमन टैग का बात बोल रहा हूँ, ठीक है। अगर इसको बोल्ड करके दिखाना है तो ये थोड़ा बोल्ड मोटा हो जाएगा, थोड़ा बोल्ड होगा, ठीक है। फॉन्ट साइज बड़ा नहीं हो रहा है, फॉन्ट का जो समझ में आ रहा है बोल्ड हो रहा है वो। उसके बाद यू टैग है, मतलब अंडरलाइन, यू टैग है जो यहाँ पे एक अंडरलाइन लेके आएगा इस लाइन के अंदर नीचे।
ठीक है। उसके बाद हो गया इसी, इसी टेक्स्ट को अगर तुमको बीच में दिखाना, अभी तो ये साइड में आ रहा है ना, बात समझ लो कि मैं यहाँ पे समझ लो कि मैंने यहाँ पे अगर बीच में लेके, मुझे बीच में दिखाना है तो मैं यहाँ पे बीच में लेके आ गया, इससे नहीं होगा। मैंने पहले ही बोला यहाँ पे बीच में लाने का मतलब नहीं है कि ये तुम्हारा ब्राउज़र पे सेंटर पे आ जाएगा। आ रहा है क्या? वो बाय डिफॉल्ट में वही टॉप लेफ्ट कॉर्नर में शो हो रहा है। तुमको अगर ब्राउज़र में उसको सेंटर में लाना है तो यहाँ पे टैग, हमेशा टैग से होगा हर काम। मैं यहाँ पे क्या यूज़ कर रहा हूँ, सेंटर टैग, ठीक है। तो ये आ जाएगा, सेंटर में आ जाएगा, क्लियर। फिर अगर समझ लो कि मुझे आ, मैं दो लाइन लिखता हूँ यहाँ पे, टैग को मैं हटाता हूँ यहाँ पे, मैं कुछ मैं कुछ कंटेंट टाइप कर रहा हूँ, जैसे मैंने लिखा welcome to Datacom IT institute, और उसके बाद मैं एंटर प्रेस करके मैंने लिखा Guwahati Assam, सेव करता हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैं इसको एक बार पेज को रिलोड करता हूँ तो हो गया क्या रहा है, देखो मैंने तो दोनों को तो अलग अलग लाइन में लिखा था, Guwahati Assam मेरा नेक्स्ट लाइन में था, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, ब्राउजर पे सेम लाइन पे आ रहा है। तो यहाँ पे न्यू लाइन पे लिखने का मतलब ये नहीं कि तुम्हारा ब्राउजर पे न्यू लाइन पे आ जाएगा। तुमको अगर इस तरह से अगर इसको न्यू लाइन में दिखाना है तो तुमको समझ लो यहाँ से तुमको लाइन को ब्रेक करना है, तो तुम यहाँ पे एक टैग यूज कर सकते हो बी आर लाइन ब्रेक, और ये जो टैग है इसको क्लोज करना जरूरी नहीं है, याद रखना। मैं जैसे बोला था ना किसी किसी टैग को क्लोज करना जरूरी नहीं है, तो बी आर टैग को क्लोज करना जरूरी नहीं है, क्योंकि ये इसका मतलब क्या है, उसी पॉइंट पे ये लाइन ब्रेक हो जा रहा है, लाइन ब्रेक। मैं इसको सेव करता हूँ और आके तुम फिर से दिखाता हूँ तुमको, इस बार सेव करके ये देखो वहाँ पे वो लाइन ब्रेक हो चुका है। तुम बी आर टैग जहाँ पे लगा दोगे वहीं पे लाइन ब्रेक हो जाएगा। अगर मैंने इसको यहाँ पे लगा दिया तुम्हारा लाइन यहीं पे क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। तो बी आर टैग का काम लाइन को ब्रेक करना है, न्यू लाइन में अगर शो करवाना है तो इस पर्टिकुलर टैग को क्लोज करना जरूरी नहीं होता है। तो कुछ कुछ इस तरह से एक्सेप्शनल, एक्सेप्शनल केसेस होता है, ठीक है। आ, समझ में आ रहा है बात? तो उस तरह से टैग, बहुत सारा टैग्स है, ये तो कुछ कॉमन टैग के बारे में बोल रहा हूँ मैं, लेकिन एक उसका बेसिक कॉन्सेप्ट को समझना है हम लोग को पहले, बाकी सब बाद में आएगा ही। तो ये एकदम जैसे बाकी सब छोड़ो, ये जो है ये मिनिमम तुमको यहाँ पे इतना जो मैंने यहाँ पे एलिमेंट लिखा है, एलिमेंट यूज़ किया है, ये तुमको यूज़ करना ही पड़ेगा। कंटेंट को छोड़ के मिनिमम इतना सारा एलिमेंट तुमको यूज़ करना ही है, इतना सारा टैग तुमको लिखना ही पड़ेगा कि इस HTML पे पेज को क्रिएट करने के लिए। बाकी जो होगा वो तो जरूरत के हिसाब से, जैसे मैंने बोला अभी बोल्ड करना है तो बी टैग लगाओ, अंडरलाइन करना है तो यू टैग लगाओ, तो वो बाकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से होगा, ठीक है।
जैसे किसी कंटेंट को जब हम लोग लिखते हैं नॉर्मली यहाँ पे ध्यान रखना एक एक्चुअली प्रोफेशनल वे क्या होगा, जब हम लोग कोई भी कंटेंट लिखते हैं यहाँ पे HTML पे, कंटेंट को बेहतर होता है कि तुम पी टैग मतलब पैराग्राफ, पी का मतलब क्या है, पैराग्राफ, कंटेंट को पी टैग के अंदर अगर लिखते हैं हम लोग, पी मतलब क्या है, पैराग्राफ। जब भी HTML में हम लोग कोई भी content text document text content show करवाते हैं उसको बेहतर होता है कि पी टैग के अंदर शो करवाओ। बिना पी टैग से भी वो आ जाएगा, ऐसा बात नहीं है, लेकिन होता है कि नहीं, जब हम लोग कोई भी डॉक्यूमेंट राइट करते हैं, HTML का बात छोड़ दो, जब भी कोई डॉक्यूमेंट हम लोग राइट करते हैं तो हम लोग पैराग्राफ वाला कॉन्सेप्ट यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे भी इस तरह से इस, इतना खास तुमको यहाँ पे फ़र्क नहीं समझ, फ़र्क दिखेगा नहीं। जैसे मैंने इसको सेव कर दिया अभी, अभी यहाँ पे आके देखो कुछ फ़र्क अभी नहीं मिलेगा तुमको। जैसे मैं एक बात है, जैसे देखो मैं यहाँ पे पी यूज़ कर रहा हूँ, इसको सेव कर रहा हूँ, इसको मैंने सेव कर दिया और इस बार मैं इसको विदाउट पी लिख रहा हूँ। ये मैंने इसको पी हटा दिया और विदाउट पैराग्राफ मैं इसको फिर से सेव करके डिस्प्ले करवाता हूँ। तो देखो हल्का सा फ़र्क समझ में आ रहा है, कुछ वो, वो जो लाइन है थोड़ा ऊपर चला गया। तो पैराग्राफ मतलब क्या, एक पैराग्राफ का कॉन्सेप्ट को यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। मतलब पैराग्राफ में क्या होता है, पहले थोड़ा स्पेस खाली रखा जाता है, होता है कि नहीं, फिर उसको लिखा जाता है। तो ये वही कर रहा है पैराग्राफ का कॉन्सेप्ट। तो बेहतर बेस्ट प्रैक्टिस ये है कि पैराग्राफ के अंदर तुम कंटेंट को टाइप करो, बिना पैराग्राफ कर सकते हो लेकिन पैराग्राफ के अंदर करो तो वो बेस्ट प्रैक्टिस है, ठीक है। तो जैसे मैंने जैसे समझ लो कि मैं यहाँ पे एज्यूम कर लो कि मैं और एक पैराग्राफ, तुम मल्टीपल पैराग्राफ यूज़ कर सकते हो। मैंने ये लिखा, फिर से मैंने यहाँ पे और एक पैराग्राफ लगा दिया और इसमें मुझे दूसरा कुछ वही लिख, वही रहने दो, कोई बात नहीं है। इसको मैं सेव करता हूँ, ठीक है। दो दो पैराग्राफ हो चुका है। तो पैराग्राफ अपने आप से भी वो न्यू लाइन में चला जाता है, ठीक है। रिलोड करता हूँ तो देखो ये, तो ये पहला वाला पैराग्राफ और ये सेकंड पैराग्राफ। अगर मैं इसको पैराग्राफ से ना लिखूँ तो क्या होगा, देखो इसको अगर मैं पैराग्राफ दिया नहीं है, पहले वाला तो पैराग्राफ में है, लेकिन अगला वाला जो सेंटेंस मैंने लिखा उसको मैं बिना पैराग्राफ का यहाँ पे लिखता हूँ। तो पहले इस तरह से आया था, ठीक है। इसको शायद मैंने सेव किया नहीं, सेव करता हूँ मैं यहाँ पे। तो पहला वाला पैराग्राफ में इसीलिए हो रहा है इसे, मैं इसको भी हटाता हूँ, ठीक है। तो ये नॉर्मल सा बात है। यहाँ पे क्या होगा, मैं यहाँ पे इसको लाइन को ब्रेक करता हूँ।
अभी मैं पैराग्राफ यूज़ नहीं कर रहा हूँ, लाइन को ब्रेक करता हूँ, फिर से इसको रीलोड करता हूँ, देखो क्या हो गया, समझ में आ रहा है ना। तो एक तरह से दोनों लाइन का बीच में जो गैप था वो हट चुका है, मतलब पैराग्राफ कॉन्सेप्ट में नहीं आ रहा है ये, नॉर्मल जैसे हम लोग टाइप करते हैं वैसे आ गया ये। तो बे-, बेहतरीन अगर इसको बेस्ट अगर तुमको बेटर वे में अगर प्रेजेंट करवाना है कंटेंट को तो पैराग्राफ यूज़ करना, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये कुछ कॉमन कोड्स को हम लोगों ने समझ लिया है एंड, uh, यहाँ तक रहने दो आज, बाकी हम लोग अगला क्लास में इसको फर्दर कंटिन्यू करेंगे और भी धीरे-धीरे इसको एडवांस लेवल में हम लोग जाएंगे, होगा। तो जो मैंने सिखाया है तुम लोग प्रैक्टिस करो घर में।